नमस्कार, पलपल में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ नैंसी, चलिए शुरुआत करते हैं आज की स्खबर से नेशनल टरस्ट द्वारा दिव्यागों के लिए एक दिवेशिया प्रसेशन शीवर आयोजित, समाजिक सस्ता दिशा द्वारा किया गया कार्यकरम का आयोजन, हर्याना प्रेटर्न निगम के चेर्मेन जग्दी शोप्रान की कर्यकरम की सुर्वात, अमर सिंग वैशुरंदर इस प्रिस्क्षन शीवर का उधकाटन हर्याना प्रेटर निगम के चेर्मन जगदीश चोप्लन किया, शीवर में प्रोज़क्टर के मादम से राष्ट्य नियास के कानूनी स्राकाथ वीशी सुकला ने विस्तार पूर्वक जामकरी दी. इस सबस्तर पर सीजम सतीश कुमार ने बताया कि जिला विदिक सेवा प्राधितरन द्वारा दिव्यांग बच्चों के लिए निशुल कानुनी सहता परदान की जाती है साथ ही उन्होंने डिव्यांग बच्चों को प्रोपर्टी को बेचने के लिए विशेश कानुन के बारे में बताया समाज से वी संस्था दिशाद्वारा आयोजित किया गया है जिसका धे बच्चों को प्रोसाहित करना दिव्यांग बच्चों को प्रोसाहित करना और उसी के साथ दिव्यांग बच्चों के अभी भावकों को वो समस्त जानकारियां देना है जिसके माध्यम से इन बच्चों को भी विक्सित किया जा सकता है आज यहां पर उपस्तित आकर नैशनल ट्रस्ट की ओर से भी विशेशग्य यहां पर उपस्तित हैं जो इनको सारी जानकारियां दे रहे हैं इसी के साथ ही हमारे यहां के CZM साभ ने भी यहां पर आकर कानुनी अपनी जानकारियां उकलब्द कराई हैं अर उसी के साथ जो बच्चों का मानस है और उनके संडरक्शन और पोशन के लिए जो ममत्व और समवेदन शीर भाव की आवश्यकता है वो यहाँ पर सभी के साथ शेयर किया गया मुझे लगता है कि अगर ऐसे कारिकरम समय समय पर आई वजित हों तो इन बच्चों को प्रोसाहन भी मिलेगा और इनकी जो दिव्यांगता है उसका समुच्चे समाज को अरदेश को लाब भी हो सकेगा दिशाजो की नोडल एजेंसी है नेशनल ट्रस्ट के दुआरा ये एक वरक्शोप कायोजन किया गया है जिसमें दिव्यांग बच्चों के क्या उनके अधिकार हैं कैसे उनके साथ डील करना है कानून में उनके क्या राइट्स हैं उसके बारे में सारा कुछ बताया जाएगा कोई भी दिव्यांग लीगल सर्विसीज फ्री ले सकता है जिलाविदिक सेवाप्रा दिकर्ण से उसको लीगल सर्विसीज बिलकुल मुफ्त मिलती है मुफ्त कानून इसायता का वो अकदार है तो इसमें वकील की फ्रीज से लेके और सारा कुछ जो एक्सपेंसिज हैं वो जिलाविदिक से वाप्रा दिकर्ण ही बियर करती है और दिव्यांगों के काफी सारे अधिकार हैं कि किसी भी दिव्यांग की हम प्रोपल्टी उसकी कोल्ट कारजियन के बिना नहीं बेच सकते तो लोगों को ये चोटी-चोटी बात पता नहीं होती है आज की इस खबर में बस इतना ही आप जुड़े रहें हमारे साथ और हाँ हमारे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले